द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहाँ तक बाला जाए। नमस्कार साथियों, मैं हूँ रितेश कुमार धाकड़ और आप स्वागत है आपका मेरे YouTube channel All India Talent AIT पर। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे Rajasthan Highcourt LDC का पेपर जो 13 मार्च 2022 को आयोजित किया गया था, जिससे आपको आने वाले जो कल जो पेपर होने वाला है और 19 तारीख को जो पेपर होने वाला है उससे उस उसका आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि पेपर कैसा आ सकता है और इनके आसपास के टॉपिक्स आप प्रिपेयर कर लेना। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहला क्वेश्चन आया था राजस्थान की भाषाओं के ऊपर कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है। तो दोस्तों, जो हाड़ौती भाषा है वो कोटा में बोली जाती है। आपको पता होगा कि जो हाड़ौती क्षेत्र है वो कोटा वाले क्षेत्र को बोला जाता है, तो हाड़ौती लैंग्वेज वहाँ हो गई। बागड़ी भाषा है वो बांसवाड़ा में बोली जाती है, जिसको हम वागड़ी और भीली बोली भी कहते हैं। इसको भीली नाम दिया था मोतीलाल मेनारिया और एल पी टेसीटोरी ने। ढूंढाड़ी जयपुर में बोली जाती है। ढूंढाड़ क्षेत्र जयपुर के आसपास के क्षेत्र को ढूंढाड़ बोला जाता है। और मेवाती जो है दोस्तों, ये युग्म इसमें गलत है क्योंकि मेवात क्षेत्र है वो अलवर भरतपुर वाला क्षेत्र है, तो मेवाती वहाँ पे बोली जाती है। ठीक है दोस्तों, तो ये युग्म इसमें गलत हो जाएगा। आगे चलते हैं। विश्व के किस टेनिस खिलाड़ी ने सर्वाधिक एकल ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएं जीती है? तो ये दोस्तों उस टाइम पे जब क्वेश्चन आया था तब राफेल नडाल इसका सही आंसर था। तो राफेल नडाल ने 22 ग्रैंड स्लैम जीते हैं और नोवाक जोकोविच ने भी 22 जीते हैं अभी वर्तमान में, ये भी मतलब ये भी है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। वर्ष 2019 में भारतीय वायुसेना ने किस स्थान पर हवाई हमला किया था? आप सबको पता होगा दोस्तों कि पुलवामा हमले का बदला लेने के लिए बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी, तो ये इसका सही आंसर होगा बालाकोट। ठीक है दोस्तों, भारतीय मुख्य भूमि में सबसे लंबी तटरेखा कोस्ट लाइन निम्नलिखित में किस राज्य की है? तो दोस्तों ये इसका सही आंसर होगा गुजरात। गुजरात राज्य की सबसे लंबी तटीय सीमा है 1214 किलोमीटर की। भारत के 9 राज्य और 4 यूटी तटीय सीमा बनाते हैं, उनमें से गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और केरल, ये 9 राज्य भारत के तटीय सीमा बनाते हैं। और अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि सबसे लंबी जो, जो तटीय सीमा है वो मतलब यूटी की, वो कौन से यूटी की है, तो वो अंडमान निकोबार उसमें दोस्तों सही आंसर होगा। भारत के 4 यूटी है वो तटीय सीमा बनाते हैं, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पांडुचेरी, दमन दीव। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। दृष्टिबाधित व्यक्तियों के लिए भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा कौन सा ऐप जारी किया गया है? तो इसका जो दोस्तों सही आंसर होगा वो होगा मनी ऐप। मनी का जो फुल फॉर्म है वो होता है मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर। ठीक है दोस्तों, आरबीआई द्वारा 2022 में एक और एप्लीकेशन जा, जारी किया गया था, वो था दक्ष। और सेबी द्वारा अगर पूछ ले दोस्तों, सेबी द्वारा कौन सा ऐप जारी किया गया है, तो वो है सारथी ऐप। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन वर्ष 2021 में मिस यूनिवर्स चुनी गई? तो उस टाइम पे इसका सही आंसर था हरनाज सिंधु। अगर आप पूछ ले मिस यूनिवर्स 2022 कौन बनी है तो उसका आंसर होगा आर बोनी गेब्रियल, जो कि अमेरिका की रहने वाली है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। निम्न में से राजस्थान में भारत सरकार द्वारा स्थापित औद्योगिक उपक्रम और उनके स्थान का सही मिलान नहीं है। तो ये दोस्तों, ये आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है कि क्या पूछा है, या नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब हिंदुस्तान मशीन टूल्स जो कि अजमेर में है, इन इसको उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित किया गया था। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड उदयपुर में नहीं है दोस्तों, ये है खेतड़ी झुंझुनू में। ठीक है दोस्तों, और इसको भी उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित किया गया था। राष्ट्रीय केमिकल एवं फर्टिलाइजर लिमिटेड कपासन चित्तौड़गढ़ में है और प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड कोटा में, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। और अगर इसके अलावा भी दोस्तों मैं बता बता देता हूँ कि हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड वो है देबारी उदयपुर में, हिंदुस्तान सांबर लिमिटेड ये है सांबर जयपुर में, जिसमें साठ प्रतिशत केंद्र सरकार का हिस्सा है और चालीस प्रतिशत राजस्थान गवर्नमेंट का हिस्सा है। और मॉडर्न बेकरीज इंडिया लिमिटेड ये जयपुर में है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। राजस्थान के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा गोकुल भाई भट्ट। गोकुल भाई भट्ट को राजस्थान के गांधी के रूप में जाना जाता है। इन्होंने सिरोही प्रजामंडल की स्थापना की थी उन्नीस सौ उनचालीस में। इसके अलावा जो बाकी ऑप्शन है वो भी देख लेते हैं। माणिक्यलाल वर्मा ने मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना की थी उन्नीस सौ अड़तीस में। अर्जुन लाल सेठी ये राजस्थान के प्रथम क्रांतिकारी थे। इन्होंने जैन वर्धमान पाठशाला की स्थापना की थी जयपुर में। विजय सिंह पथिक को पूरे भारत में किसान आंदोलन के जनक के रूप में जाना जाता है। इन्होंने भी वीर भारत समाज की स्थापना की थी। तो दोस्तों एग्जाम में दो क्वेश्चन आते हैं कि वीर भारत समाज की स्थापना किसने की, तो वो तो उसका आंसर होगा विजय सिंह पथिक। और अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि वीर भारत सभा की स्थापना किसने की, तो उसका आंसर होगा केसरी सिंह बारहठ। इन्होंने गोपाल सिंह खरवा के साथ मिलकर उन्नीस सौ दस में वीर भारत सभा की स्थापना की थी। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। भारत के प्रथम रक्षा प्रमुख जनरल विपिन रावत को मरणोपरांत निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका सही आंसर होगा वो होगा पद्म विभूषण। तो दोस्तों इस साल जो पद्म जो पुरस्कार दिए गए उनमें पद्म इक्यानवे जनों को तो पद्म श्री दिया गया है, नौ जनों को पद्म भूषण दिया गया है और पद्म विभूषण छह व्यक्तियों को दिया गया है। इस ये देख लेते हैं कौन कौन से हैं। बालकृष्ण दोषी इन्हें वास्तुकला में दिया गया है। जाकिर हुसैन ये तबला वादक है, इनको कला क्षेत्र में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। एस एम कृष्णा इन्होंने सामाजिक कार्य के लिए दिया गया है। दिलीप महालनोबिस इन्होंने चिकित्सा के क्षेत्र में पद्म विभूषण दिया गया है, इन्होंने ओ आर एस की खोज की थी। श्रीनिवास वर्धन इन्हें विज्ञान के क्षेत्र में दिया गया है। और मुलायम सिंह यादव ये यूपी के तीन बार सीएम रह चुके हैं, इन्हें सामाजिक कार्य के लिए पद्म विभूषण दिया गया है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। राजस्थान के किस शासक ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया?
तो इसका सही जो सही आंसर होगा वो होगा महाराजा गंगा सिंह। इन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। इन्हें गंग नहर का निर्माण भी करवाया था। इन्हें नरेंद्र मंडल के ये प्रथम चांसलर रहे थे और बीकानेर में लालगढ़ पैलेस का निर्माण भी महाराजा गंगा सिंह ने करवाया था। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। श्री मल्लीनाथ पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों ये किया जाता है तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर। और पुष्कर मेला अजमेर में आयोजित किया जाता है कार्तिक मास की पूर्णिमा को। और चंद्रभागा मेला झालरापाटन झालावाड़ में, परबतसर नागौर में तेजाजी पशु मेला और बाकी कुछ और पशु मेले भी देख लेते हैं। बलदेव पशु मेला आयोजित किया जाता है मेड़ता नागौर में। रामदेव पशु मेला आयोजित किया जाता है मानासर नागौर में। सेवड़िया पशु मेला रानीवाड़ा सांचौर जालोर में आयोजित किया जाता है। जसवंत पशु मेला भरतपुर में आयोजित किया जाता है। महाशिवरात्रि पशु मेला सवाई माधोपुर में आयोजित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब आगे चलते हैं। बूंदी जिले में स्थित पहाड़ियों को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं दोस्तों अरावली की जो बूंदी जिले में जो पहाड़ियाँ हैं उनको आडावाला पर्वत के नाम से जाना जाता है। और इसके अलावा बाकी ऑप्शन देखते हैं। डोरा पर्वत जालोर में है और गिरवा और मगरा जो पहाड़ियाँ हैं वो उदयपुर में पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, अब इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस और अगर आ, मतलब पठार से भी आते हैं तो वो बता देता हूँ मैं आपको। उड़िया का पठार सिरोही में स्थित है, बोराट का पठार उदयपुर में स्थित है, मेसा का पठार चित्तौड़गढ़ में स्थित है, ऊपरमाल का जो पठार है वो दोस्तों चित्तौड़गढ़ से भैंसरोडगढ़ के बीच जो जगह है उसको ऊपरमाल का पठार के नाम से जाना जाता है। क्रॉस का व कांकनवाड़ी का पठार अलवर में है और मान देसरा का पठार भैंसरोडगढ़ में है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। कालीबंगा सभ्यता की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों इसकी जो खोज की गई थी वो अमलानंद घोष के द्वारा उन्नीस सौ बावन में की गई थी। और जो इसका उत्खनन कार्य है वो उन्नीस सौ इकसठ बासठ में बीबी लाल व बीके थापर द्वारा किया गया था। और अगर ऐसा पूछे कि कालीबंगा सभ्यता के कितने स्तर है तो वो पांच स्तर है दोस्तों। और और भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कालीबंगा सभ्यता से कि अग्निकुंड कहाँ से मिले हैं, तो वो भी कालीबंगा सभ्यता से मिले हैं। और बाकी ऑप्शन देखते हैं। पंडित अक्षय कीर्ति व्यास ने आहड़ सभ्यता का उत्खनन कार्य किया था। दयाराम साहनी ने हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की थी। और वी एन मिश्र, वीरेंद्र नाथ मिश्र ने बागौर सभ्यता का उत्खनन किया था जो भीलवाड़ा में है। आगे आगे चलते हैं। सुर साम्राज्ञी लता मंगेशकर को किस वर्ष में भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा होगा 2001। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि लता मंगेशकर जो है वो एक नंबर गाना गाती है, तो 2001। इनको पद्म पद्म भूषण मिला था 1969 में, दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला था 1989 में और पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था 1999 में।
आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से रचना और रचयिता का कौन सा युग्म गलत है? तो दोस्तों इस पर आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है इसको। तो वीर विनोद श्यामल दास जी की रचना है, बातारी फुलवारी विजयदान देथा की है, ये भी सही है। पीथल और पाथल कन्हैयालाल सेठिया की है, इसमें पीथल है जो पृथ्वीराज राठौड़ है और पाथल जो है वो महाराणा प्रताप है, ये कन्हैयालाल सेठिया की रचना है। और चेतावनी रा जो चुंगटिया है वो केसरी सिंह बारहठ की है दोस्तों। ये मतलब तेरह सोरठे लिखे थे मेवाड़ महाराणा को दिल्ली जो दरबार था उसमें जाने से रोकने के लिए फतेह सिंह जो मेवाड़ महाराणा थे उस टाइम पे, तो उस टाइम पे इन तेरह सोरठों सोरठों को पढ़ने के बाद में मेवाड़ महाराणा दिल्ली गए थे, लेकिन दिल्ली दरबार में गए बिना ही वापस लौट गए थे। ठीक है दोस्तों, जो सीताराम लालस है इन्होंने राजस्थानी शब्दकोश की रचना की है। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ये फोर हो जाएगा। अब आगे चलते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा सूर्य अध्ययन हेतु प्रस्तावित मिशन का नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो आदित्य एल वन। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। वर्तमान में राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा उस टाइम पे वो था न्यायमूर्ति यू यू ललित, और वर्तमान में जो इसके कार्यकारी अध्यक्ष है वो है न्यायमूर्ति संजय किशन कौल, न्यायमूर्ति संजय किशन कौल। ठीक है दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से देश का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो ये राजस्थान सबको पता ही होगा। आगे चलते हैं दोस्तों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर का निर्माण किसके द्वारा करा गया था? तो ये इल्तुतमिश द्वारा करवाया गया था। हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा निम्नलिखित में से किस मूर्ति का अनावरण केदारनाथ में किया गया? तो ये आदि शंकराचार्य जी की मूर्ति का निर्माण अनावरण किया गया था उस टाइम पे। अभी आप एक और क्वेश्चन आ सकता है कि विश्वास स्वरूपम मूर्ति का अनावरण कहाँ किया गया है? तो वो नाथ द्वारा नाथ द्वारा में किया गया है। ठीक है दोस्तों, शंकर भगवान की ये सबसे बड़ी मूर्ति है। अब आगे चलते हैं। इस दिन भोजन में खीर और मालपुए बनाए जाते हैं, ब्राह्मणों को भोज कराते हैं, लोग अपने परिवारजनों के साथ उद्यान तथा अन्य रमणीय स्थलों पर जाकर आनंद लेते हैं। दोस्तों आपको पता ही होगा कि हरियाली अमावस्या जो श्रावण मास की अमावस्या को आती है, उस दिन सभी लोग पिकनिक पर जाते हैं, तो इसका सही आंसर होगा हरियाली अमावस्या। अब आगे चलते हैं, निम्नलिखित निम्न में से पेगासस क्या है? तो उस टाइम पे दोस्तों एक बहुत ये, मतलब ये फेमस था, तो जासूसी सॉफ्टवेयर है, ये बड़े-बड़े लोगों की जो वो है इंफॉर्मेशन इकट्ठी करने के काम में लेते थे इसको। जावर की खान उदयपुर किस खनिज के लिए विख्यात है? तो ये दोस्तों सभी को पता होगा, सीसा और जस्ता के लिए बहुत फेमस है। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की स्थापना भी जावर उदयपुर में की गई है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं।
गौरी देवी राजस्थान की किस गायन शैली से जुड़ी है? तो ये मांड गायिका है, बहुत ही फेमस। केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश, इन्होंने ही गाया है पहली बार मांड मतलब गायन में। वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष, तो ये हमेशा से मतलब नीति आयोग के अध्यक्ष नरेंद्र मोदी जो पीएम होते हैं वो ही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी योजना आयोग के स्थान पर। इसके जो वर्तमान उपाध्यक्ष है वो सुमन बेरी है और सीईओ सीईओ जो है वो बीवीआर सुब्रमण्यम है। ठीक है दोस्तों। ऊँट की खाल पर स्वर्णिम निकासी का कार्य किस नाम से किया जाता है? तो इसको उस्ता कला के नाम से जाना जाता है। उस्ता कला और मथेरना कला दोनों बीकानेर की फेमस है। फड़ चित्रण अपने शाहपुरा भीलवाड़ा का फेमस है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा में आता है? तो ये सबको पता होगा, कोटा में है। इंदिरा गांधी नहर राजस्थान नहर को किस नदी से पानी मिलता है? तो ये सतलज नदी से इंदिरा गांधी नहर को पानी मिलता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, राजस्थान में सर्वप्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये बीकानेर में स्थापित किया गया था। ठीक है दोस्तों, और राजस्थान में मंगला क्षेत्र से कौन सा खनिज प्राप्त होता है? तो ये तेल के कुएं का नाम है मंगला, बाड़मेर में स्थित है रिफाइनरी, वहाँ पे है ये। कोरोना संक्रमण की जांच के संदर्भ में आरटीपीसीआर से क्या तात्पर्य है? तो आरटीपीसीआर की फुल फॉर्म पूछी थी दोस्तों, तो ये होती है reverse transcription polymerase chain reaction. उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित न्यायाधीशों के अधिकतम पद, स्वीकृत पद कितने हैं? तो ये है थर्टी फोर, इसमें से तैंतीस मुख्य न्यायाधीश और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक है दोस्तों, वर्तमान में भारत के उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायपति कौन थे? तो उस टाइम थे एन वी रमन्ना, और जो अभी पचासवें जो मुख्य न्यायाधीश है वो है D V D Y Chandrachud, D Y Chandrachud. Next, Bharat की सबसे ऊंची जो चोटी, पर्वत चोटी है उसका नाम पूछा था दोस्तों, तो ये होगी कंचनजंगा, क्योंकि कंचनजंगा ही एकमात्र ऐसी चोटी है जो पूरी तरह से भारत में स्थित है। इसकी जो ऊंचाई है वो है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर। ठीक है दोस्तों, फिर केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसको शॉर्ट फॉर्म में हम काजरी भी बोलते हैं, central arid zone research institute, ये जोधपुर में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसाठ में हुई थी।
तो निम्नलिखित में से कौन अमेरिका की प्रथम महिला उपराष्ट्रपति है? तो कमला हैरिस उस टाइम पे पहली उपराष्ट्रपति बनी थी, महिला उपराष्ट्रपति। अब देखो ग्रैंड स्लैम से दोस्तों दो क्वेश्चन आए हैं, तो ग्रैंड स्लैम आपको सारे पढ़ के जाने हैं। निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2022 से बाहर कर दिया गया है? तो इन्होंने कोविड वैक्सीन नहीं लगवाई थी नोवाक जोकोविच ने, तो इनको बाहर कर दिया था। ये सर्बिया के खिलाड़ी है। अभी अगर दोस्तों अगर आपसे पूछ ले ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 किसने जीता है, तो मेंस जीता है नोवाक जोकोविच ने और महिला वाला जीता है आर्यना सबालेंका ने। ठीक है दोस्तों, जीएसटी ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो जीएसटी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था अमिताभ बच्चन को। और राजस्थान एकीकरण के समय कौन सा प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश था? तो ये अजमेर था दोस्तों, अजमेर मेरवाड़ा वाला क्षेत्र जो सबसे लास्ट में उन्नीस सौ छप्पन में इसको शामिल किया गया था राजस्थान में, तो ये उस टाइम पे केंद्र शासित प्रदेश था। और एक दोस्तों अभी अगर इसके रिलेटेड आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि निर्वाचन आयोग का जो मतलब क्या कहते हैं जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वो बनाया गया है पंकज त्रिपाठी को, तो ये आपको याद रखना है पंकज त्रिपाठी को। ठीक है दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क राजस्थान के किस जिले में स्थापित किया गया है? तो ये बडला जोधपुर के अंदर स्थित है। मीराबाई चानू ने निम्नलिखित में से किस खेल में टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीता था? तो ये भारोत्तोलन वेट लिफ्टिंग में इन्होंने रजत पदक जीता था। तो आपको खेल वाले पोर्शन से भी करंट देखने को मिला है बहुत ज़्यादा, तो खेल वाला पोर्शन आपको अच्छे से करके जाना है। अब दोस्तों आगे चलते हैं। राजस्थान इस धातु का प्रमुख उत्पादक राज्य है, इसे वुल्फ्राम भी कहते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो टंगस्टन होगा। ये डेगाना नागौर में पाया जाता है। और मैंगनीज है तलवाड़ा, लीडवानी, लीलवाणी बांसवाड़ा में पाया जाता है। चांदी जावर की खान उदयपुर में मिलती है। जस्ता भी जावर देवारी उदयपुर में मिलता है। बाकी इसके और भी क्षेत्र है रामपुरा आगूचा भीलवाड़ा, राजपुर दरीबा राजसमंद। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। राजस्थान का राज्य पुष्प क्या है? तो ये रोहिड़ा है। इसको उन्नीस सौ तिरासी में राजस्थान का राज्य पुष्प घोषित किया गया था। राजस्थान का जो राज्य वृक्ष है वो खेजड़ी है। इसको उन्नीस सौ तिरासी में राज्य वृक्ष का दर्जा दिया गया था। इसका जो वैज्ञानिक नाम है कई बार पूछते हैं एग्जाम में, प्रोसोपिस सिनेरेरिया। तो आपको पता होगा कि जो रेगिस्तान है उसमें जो अपन रेगिस्तान में लोग घूमने जाते हैं, सीन देखने जाते हैं मतलब, और तो वहाँ पे क्या दिखेगा, खेजड़ी के वृक्ष। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं प्रोसोपिस सिनेरेरिया। राज्य पशु चिंकारा है, इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो गजेला गजेला है। और रोहिड़ा का जो वैज्ञानिक नाम है वो है टिक्का मेला उंडुलेटा। तो आपको पता होगा कि कहीं अपन जाते हैं तो वहाँ पे अपना स्वागत करते हैं तो फूल देके, तो फूल के साथ में और क्या लगाएंगे, टीका लगाएंगे। तो इसको आप ऐसे याद रखते हैं टिक्का मेला उंडुलेटा। और राज्य पक्षी है वो गोडावन है, इसका, इसको उन्नीस सौ इक्यासी में राज्य पक्षी का दर्जा दिया गया था। इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है कोरियोटिक नाइग्रेसिप, कोरियोटिक नाइग्रेसिप।
ठीक है दोस्तों, तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि किसी के गोडा दर्द कर रहे हैं, गोडा दर्द कर रहे हैं तो उसको कोरिया से, मतलब कोरिया से और नाइजीरिया से जो चाय मंगा के सिप करके, मतलब चाय सिप करके पीनी है। ठीक है दोस्तों, तो उसके गोडे ठीक हो जाएंगे। आगे चलते हैं। राजस्थान इस धातु का प्रमुख उत्पादक राज्य है तथा इसे उल्फो ये अपन ने कर लिया। राजस्थान के अधिकतर भागों में मांगलिक अवसरों पर विशेषकर गणगौर पर्व पर महिलाओं द्वारा किए जाने वाला नृत्य है, ये है घूमर नृत्य। और बाकी भी देख लेते हैं ऑप्शन। गीदड़ नृत्य शेखावटी क्षेत्र में फेम-, फेमस है, तो आपको पता होगा कि कोई सेखी बगाड़ता है तो उसको अपन गीदड़ बोलते हैं। ठीक है, और डांडिया नृत्य मारवाड़ का फेमस है और ढोल नृत्य जालोर का फेमस है। अगर कोई आपके घर के बाहर ढोल बजा रहा है आप बहुत देर से, तो आप परेशान होकर उसको क्या बोलोगे, जा भाई जा, आगे जा, तो मतलब आगे बजाना ढोल अब, है ना। तो इसको ऐसे याद रख सकते हैं, ढोल नृत्य जालोर का फेमस है। ठीक है दोस्तों, और डांडिया आपको पता है कि मारवाड़ क्षेत्र में किया जाता है। राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था, तो ये कर्नल जेम्स टोड ने किया था। और अगर आप सबको पूछ ले कि राजपूताना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो ये सन 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस द्वारा किया गया था। एक और अब क्वेश्चन आया था, भारत में कौन सी रेखा गुजरती है, तो ये कर्क रेखा भारत से गुजरती है। भारत के 8 राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। इसको आप ऐसे ट्रिक से याद रख सकते हैं, मित्र पर गमछा जार, तो मैं से बन जाएगा मिजोरम, त से बन, त्र से बन जाएगा त्रिपुरा, पर से बन जाएगा पश्चिम बंगाल, र से बन जाएगा राजस्थान, ग से बन जाएगा गुजरात, म से बन जाएगा मध्य प्रदेश, छा से बन जाएगा छत्तीसगढ़ और जार से बन जाएगा झारखंड। ठीक है दोस्तों, एक और आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कि साढ़े बयासी डिग्री रेखा जो है, समय रेखा जिसको बोलते हैं, वो कहाँ कहाँ से गुजरती है, तो वो राज-, राजस्थान मतलब वो इंडिया के 5 राज्यों से गुजरती है। इसको आप याद रखने की ट्रिक है, छाता आंधी में ऊपर उड़ा, तो छाता से बन जाएगा छत्तीसगढ़, आंधी से बन जाएगा आंध्र प्रदेश, मैं से बन जाएगा मध्य प्रदेश, ऊपर से बन जाएगा उत्तर प्रदेश और उड़ा से बन जाएगा उड़ीसा। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। निम्न में से राजस्थान का राज्य पक्षी है, तो ये गोडावन अपन ने पढ़ ही लिया और इसका जो वैज्ञानिक नाम था वो था कोरियोटिक नाइग्रेसिव। आगे क्वेश्चन है, आना सागर झील के विषय में कौन सा कथन सत्य है? तो दोस्तों आना सागर झील का जो निर्माण है वो है पृथ्वीराज चौहान के दादा अर्णोराज ने इसका निर्माण करवाया था, तो यही इसमें सही होगा। लास्ट दो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक गोवंश की नस्ल नहीं है? तो दोस्तों जो मुर्रा है वो भैंस की नस्ल होती है, तो इसमें सही आंसर ये होगा। बाकी ऑप्शन देखते हैं। थार पारकर जो है बाड़मेर और जैसलमेर में पाई जाती है। गिर जो नस्ल है वो गुजरात के जो सीमावर्ती क्षेत्र है उनमें पाई जाती है, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में। कांकरेज नस्ल जालोर और बाड़मेर में पाई जाती है। और आगे चलते हैं, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? सही नहीं है तो अपन ने भी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि तेजाजी का जो मेला है वो परबतसर नागौर में होता है, बेणेश्वर मेला डूंगरपुर में होता है, रामदेव जी का मेला जैसलमेर में लगता है, लक्की मेला करौली में लगता है। ठीक है दोस्तों, तो ये आज हमारा आज का वीडियो था। अब आपको इससे थोड़ा बहुत आइडिया लगता है लग जाएगा कि आपको क्या क्या पढ़ना है। बोलियाँ और साहित्य वाले टॉपिक से दो क्वेश्चन थे, मेलों से, पशु मेलों से दो क्वेश्चन थे, और थोड़ा पशु की नस्ल से एक था, तो और करंट के कम से कम दस क्वेश्चन थे। तो आपको करंट पे थोड़ा अच्छे से फोकस करना है। इंडिया करंट के थे सारे के सारे क्वेश्चन, इस बार किस पे पूछे वो आइडिया नहीं है, लेकिन आपको करंट अच्छे से पढ़ के जानी है। तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you so much.